आप देखना शुरू कर चुके हैं THEDEBATE। बहनों भाइयों, आज दो महत्वपूर्ण खबरें हैं। पहला, मैनपुरी और गोरखपुर के बीच संग्राम होने जा रहा है। अखिलेश यादव ने करहल मैनपुरी से चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है और गोरखपुर से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ चुनाव लड़ेंगे। ये दो हाई प्रोफाइल सीटों पर चुनाव होगा, करहल और गोरखपुर शहर पे, और पूरे देश दुनिया की निगाहें इन दोनों दिग्गजों पर होंगी। तो क्या प्रियंका गांधी और मायावती भी चुनाव लड़ेंगी? अब तक जवाब है नहीं, लेकिन ये दो दिग्गज टकराने वाले हैं। करहल से अखिलेश यादव यानी मैनपुरी और गोरखपुर सदर यानी गोरखपुर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। ये वक्त है राजनीतिक वायदों का और बड़ी-बड़ी घोषणाओं का। क्या इन वायदे और घोषणाओं को राजनीतिक दल सत्ता पाने के बाद अमल में ला पाएंगे या नहीं, हम इस विषय पर भी आज चर्चा करेंगे। बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH में चुनाव का ऐलान के पश्चात बड़े-बड़े राजनीतिक घटनाक्रम हो रहे हैं। मैं आज आपका ध्यान दो बड़ी घटना पर आकर्षित करना चाहता हूं और मैं चाहता हूं कि यह डिबेट उस तक सीमित रहे। पहली घटना है अखिलेश यादव का करहल मैनपुरी से चुनाव लड़ने का ऐलान। जैसा गोरखपुर है वैसा मैनपुरी है। जितनी सुरक्षित गोरखपुर की सीट है उतनी ही सुरक्षित करहल की सीट है। अगर गोरखपुर में बीजेपी को नहीं हराया जा सकता तो करहल में भी समाजवादी पार्टी को हराना मुश्किल ही नहीं, लगभग नामुमकिन है। एक बार केवल दो, सन 2002 में वो सीट प्रत्याशी के कारण समाजवादी पार्टी ने लूज की थी, वरना लगातार समाजवादी पार्टी 1993 से वो सीट जीतती आ रही है, वो उनके घर की सीट है। जितनी ही 1967 से लेके अब तक 2017 तक गोरखपुर की सीट है। तो ये दोनों सीटों से दो बड़े सेनापति चुनाव मैदान में सामने आ रहे हैं। दोनों ने अपने अपने लिए सुरक्षित सीटें तय कर ली। आज दूसरा मसला है कि अखिलेश यादव ने एक बड़ा ऐलान कर दिया। ऐलान ये कि पुरानी पेंशन व्यवस्था को उन्होंने बहाल करने का वायदा कर लिया है। ये वायदा 13 लाख कर्मचारी और तकरीबन 7 लाख पेंशन भोगियों के लिए बहुत बड़ी खबर लेकर आया है। और इसको लेकर पिछले कई वर्षों से लगातार आंदोलन चल रहे थे, जहां नई पुरानी पेंशन की बहाली की मांग चल रही थी। नई पेंशन योजना को 2005 से जब से ये लागू हुई, उसके पश्चात से लेकर इसको लगातार धरना प्रदर्शन आंदोलन होते रहे और कर्मचारियों के लिए जो राज्य सरकार के लिए काम करते हैं उनके लिए यह बड़ा मामला है। पुरानी पेंशन की बहाली का आंदोलन बहुत लंबे समय से चल रहा है। हर साल, हर महीने, हर 3 महीने में इनके बड़े ऐलान, लखनऊ में धरना प्रदर्शन देखने और सुनने को मिलता था। लेकिन आज अखिलेश यादव का यह ऐलान कि अगर वो सत्ता में आते हैं तो पुरानी पेंशन व्यवस्था को बहाल करेंगे। तो क्या ये स्कीम काम करेगी? क्या 300 यूनिट फ्री बिजली की स्कीम काम करेगी? बीजेपी लैपटॉप, बीजेपी स्मार्टफोन और टैबलेट बांट रही है तो क्या ये योजना काम करेगी? कांग्रेस ने स्कूटी और स्मार्टफोन बांटने का वायदा किया, क्या ये योजना काम आएगी? समाजवादी आम आदमी पार्टी का ऐलान है कि वो पाँच हज़ार रुपया और नौकरी, इसके अलावा तीन सौ यूनिट बिजली फ्री देंगे। क्या ये योजना काम आएगी? मसला इस बात का है कि जब चुनाव आते हैं तो राजनीतिक दलों को इस तरह के बड़े बड़े वायदे याद आते हैं, लेकिन क्या ये वायदे वाकई में सत्ता में आने पर पूरे किए जाते हैं? तो मेरा जवाब है आंशिक तौर पर ना, क्योंकि कुछ वायदे पूरे होते हैं और बहुत से वायदे पीछे छूट जाते हैं। लेकिन जब आप इतना बड़ा आइकॉनिक वायदा कर रहे हों तो उस पर बहुत लोगों की निगाह होती है। जैसे पुरानी पेंशन की बहाली, अगर पुरानी पेंशन की बहाली होती है तो यकीन मानिए कि राज्य के खजाने पे एक बड़ा बोझ आएगा। तो राज्य की आमदनी से क्या उसको पूरा किया जा सकता है? वर्तमान में जो व्यवस्था उससे पूरा हो सकता है? तीन सौ यूनिट बिजली फ्री दी जा रही है, दी जाएगी अगर समाजवादी पार्टी सत्ता में आएगी। इससे तकरीबन पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए की अतिरिक्त राशि की आवश्यकता होगी। क्या ये पैसे का इंतजाम कैसे होगा? ये सब भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। लेकिन आज राज्य कर्मचारियों के बीच इस बात की खुशी की लहर दौड़ गई कि पुरानी पेंशन की बहाली का ऐलान लार्जेस्ट अपोजिशन पार्टी के लीडर ने किया है। तो क्या ये एक गेम चेंजर वायदा है? क्या इस वायदे से राज्य सरकार के कर्मचारी प्रभावित होंगे और क्या समाजवादी पार्टी इससे बढ़त ले पाएगी? हम आज इन सब विषयों पर बहुत ही खुलकर चर्चा इस डिबेट में करने वाले हैं। कुछ बयान सुनिए आप।
समाजवादी सरकार बनते ही पुरानी पेंशन व्यवस्था बहाल कर दी जाएगी। इसमें जो भी धनराशि की आवश्यकता होगी उसकी व्यवस्था कर ली जाएगी। मैंने इस संबंध में कर्मचारी और वित्त विशेषज्ञों से वार्ता कर ली है। एक कॉर्पस बना करके इस धनराशि की व्यवस्था करने के लिए हम सक्षम हैं।
सरकारें उन्नीस के बाद से कमोबेश आती ही रही हैं प्रदेश के अंदर भी, देश के अंदर भी, लेकिन बिना भेदभाव के प्रत्येक नागरिक के जीवन में परिवर्तनकारी सरकारें कैसे हो सकती हैं, ये 2017 के बाद आपने कुछ परिवर्तन देखा होगा।
तो आज की डिबेट में मेरे साथ समीर सिंह हैं भारतीय जनता पार्टी से, संजय बेचन जी बहुत ही जाने माने पत्रकार, सर्वेश मिश्रा आम आदमी पार्टी।